विदेशों में अब लोग पानी गर्म करने के लिए गीजर और इलेक्ट्रिक रॉड का इस्तेमाल ना करके इस सोलर पैनल को खूब इस्तेमाल कर रहे हैं। इस पैनल के अंदर कॉइल्स को लपेटा गया होता है। जब सनलाइट इससे टकराती है तो ये सूरज की गर्मी को एब्जॉर्ब कर लेती है। अब ये एब्जॉर्ब की गई सूरज की गर्मी इन कॉइल्स में घूम रहे पानी द्वारा सोख ली जाती है और लगातार पानी धीरे धीरे गर्म होता जाता है। इस कॉइल के एक हिस्से से पानी अंदर जाता है और दूसरे हिस्से से गर्म पानी वापस वाटर टैंक में पहुंचता रहता है और कुछ ही घंटों में वाटर टैंक का पूरा पानी गर्म हो जाता है। लोग इससे पानी गर्म करके खुले में नहाने का खूब मजा ले रहे हैं।